हेलो फ्रेंड्स आज के वीडियो में मैं आपको बताऊँगी सबसे easiest ways how to download Scratch 2.0 तो सबसे पहले मैंने गूगल खोल लिया है। अब मैं इधर टाइप मेरे में क्या है, पहले से ही है। आप लिख सकते हैं डाउनलोड स्क्रैच 2.0 अब यहाँ पर आएगा स्क्रैच अब वो हम इसको करेंगे डन अब आपको कुछ ब्लू ब्लू ऐसा कुछ दिखेगा। यहाँ पर आपके तीन आएँगे Adobe Scratch offline editor and support materials तो सबसे पहले हमें एडोब डाउनलोड करना होगा। उसके लिए हम लोगों को आपको यहाँ पर एक ब्लू ब्लू दिख रहा होगा अडोबे इसे हमें क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे Adobe for M A C O S Mac OS and Windows तो हम करेंगे फॉर विंडोज़ अब विंडोज़ के करने के बाद मेरा यहाँ पर ये डाउनलोड हो रहा है। ये हो गया डाउनलोड, बहुत जल्दी डाउनलोड हो जाता है तो हम इसे करेंगे अब शो इन, या आप कर सकते हैं शो इन फोल्डर के अलावा आप इसे टाइप करोगे टैप करोगे तो ये ओपनिंग अडोबे आ जाएगा। फिर आप, मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है है ना? और आप इंस्टॉल कर सकते हो, आप सारी फॉर्मेलिटीज़ भर के आप मेरा इंस्टॉल्ड है। अब हम जाएँगे पिछले वाले हिस्से में। तो यहाँ पर आपको दिखाएगा स्क्रैच ऑफलाइन एडिटर। तो हम ज़रा ज़रा सा नीचे जाएँगे, ठीक है। आपको यहाँ पर दिखेगा कि यहाँ पर है एक, ये तीन है, तो हम करेंगे विंडोज़, है ना, विंडोज़ पर डाउनलोड। और ये ये देखिए मेरा ये नीचे आ गया स्क्रैच, ये डाउनलोड हो रहा है। इसे हम फोल्डर में देखते हैं। जब जैसे ये फोल्डर में हो जाएगा, अभी यह अनफॉर्म ये ऐसे आ रहा है, तो हम जाएंगे हमारे वेब पर, फिर से आपको दिख जाएगा कि डाउनलोड हो रहा है। अब इसके करेंगे ओपनिंग। ओपनिंग के बाद ये आ रहा है, ये आ गया। अब आपको करना है पहले अनइंस्टॉल, अनइंस्टॉल। ये देखिए अब अनइंस्टॉल हो रहा है और आपको करना है येस। येस करने के बाद ये आपका ऐसे कुछ आएगा और ये आपका अनइंस्टॉल हो रहा है और ये अनइंस्टॉल कंप्लीट, हमने इसे फिनिश कर दिया। और अब हम टास्क व्यू पर जाएंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जितने भी मैंने फॉर्मेलिटीज़ भरी थी, और यहाँ पर आपको थोड़ी देर में अगर हम यहाँ पर डबल लेफ़्ट क्लिक करके राइट क्लिक किया हमने और यहाँ पर आ गया रिफ़्रेश, हमने रिफ़्रेश कर दिया। और अब हम सर्च करेंगे स्क्रैच। अब यहाँ पर स्क्रैच आपको ऐसा कुछ दिख रहा होगा, है ना।
अब आपको जाना है अपने फाइल्स में। ये जो फाइल्स है, अब फाइल्स के हटाकर आपको कुछ ऐसा स्क्रैच टू ऑफलाइन एडिटर आएगा। उसके बाद हमें करना है।